चलिए भाई, hello, good evening everybody. Okay my dear students, I am present before you. कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ गई थी सर, देर में छोड़े, फिर मैं स्टार्ट कर दिया हूं। आज थोड़ा सा पाँच से सात मिनट ज्यादा हो गया, दस minute. Okay, good evening everybody. चलिए फटाफट जल्दी से जल्दी लाइव क्लास पर मेरे आ जाएं, जल्दी से स्पीड में आ जाएं फटाफट। अजीत मौर्य, आशीष, स्मृति राज है, रूपल, उत्कर्ष, शिवानी, स्मृति, Gaurav Kumar Yadav, Rupal Maurya, good evening, good evening, good evening भाई सभी लोगों को good evening everybody, good evening. Okay चलिए my dear students, today I want to do my best. जो नाउन एंड द नंबर है आज मैं उसको समाप्त कर देता हूं और कल से शुरू हो जाएगा नाउन एंड जेंडर। नया टॉपिक रहेगा, कल से नया टॉपिक आपके लिए रहेगा। आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, आज उसी टॉपिक का अंतिम पार्ट है। That is very important topic for you to understand my dear. ऐसा टॉपिक है ऐसा कि लाइफ में कभी नहीं भूलेंगे। सो जल्दी से जल्दी फटाफट लाइव क्लास में जल्दी से जल्दी आ जाएं। मैं just Lalit Verma, I am quite well and just hope for your quietness, goodness. Okay my dear, चलिए लेट अस स्टार्ट। स्टार्ट करते हैं, फटाफट स्टार्ट करते हैं। अब हमारा जो टॉपिक था माय डियर, जो हम लोग टॉपिक लेकर के चल रहे थे, बहुत जल्दी से तुरंत लोड हो रहा है, आपके सामने लोड हो रहा है, फटाफट लोड हो रहा है। चलिए माय डियर, ओके, ये हमारा था noun and the noun and the number my dear. Noun and the number का ये सिस्टम है, इसका आज अंतिम दिन है और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट। कल नया टॉपिक शुरू करूंगा, नाउन एंड द जेंडर। यहां पर जल्दी से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट एक रूल ये है कि कुछ नाउन हाँ, कुछ कल मैं यहां तक एंडिंग किया था, जरा समझ लो, एंडिंग यहां तक हुई थी। यहां लिखा था my hair, my hair are, my hairs are grey, my hairs are grey. My dear, ये टॉपिक मैं ये सेंटेंस लिखा, आप लोग बताएं ये सेंटेंस गलत है या सही सेंटेंस है। Anybody of you, Amar Singh, इधर ध्यान दीजिए सब लोग, जस्ट यहां से बताएं कि माई हेयर्स आर ग्रे ये सेंटेंस सही है या गलत है। Just give the complete response, जल्दी बोले, जल्दी बोले। ये सेंटेंस कल मैं एंडिंग पर लेके चला गया था, ये सेंटेंस 100% गलत है। इसलिए गलत है क्योंकि मैं बताया था हेड पर किसी के हेयर्स काउंटेबल नहीं हो सकते, सिर पर किसी के बाल काउंटेबल फॉर्म में नहीं हो सकते my dear, इसलिए माई हेयर्स आर ग्रे गलत है। तो सही सेंटेंस इसका क्या होगा? इसका सही सेंटेंस होगा my dear my hair, S इसमें से हटा देंगे, केवल यहां हेयर का यूज करेंगे, my hair, और आर को हटा करके इज लगाएंगे और यहां ग्रे लगाएंगे। ये सेंटेंस सही होगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। हेयर को प्लूरल बनाया ही नहीं जा सकता, हेयर को प्लूरल नहीं बना सकते, लेकिन, लेकिन आपको मैं एक कंडीशन बता देता हूं my dear, just I want to describe a particular condition for you to understand. बहुत केयरफुली देखने का प्रयास करेंगे। ये सेंटेंस तो ऐसे मैंने बना दिया, आप जरा देखो दूसरी कंडीशन को कैसे फॉलो मैं करता हूं कि हेयर में एस या एस कब लगता है। In which condition we add S और ES with the word hair. Hair में कब लगाएंगे? ये गलत हो गया, इसका हेयर वाला देखें जरा कब लगाएंगे। There are, there are two, there are two hairs in the bowl, there are two hairs in the bowl. क्या लिखा है? कटो कहते हैं बाउल में दो बाल हैं, दो बाल। खाने पीने की चीजों में कभी-कभी बाल आ जाते हैं ना, तो कटोरे में कोई इतना बड़ा, कोई इतना बड़ा बाबा रामदेव वाला निकाल के तो रख नहीं देगा, है कि नहीं? धोखे से लेडीज की कृपा से उसमें एक दो बाल पड़ जाते हैं, समझे ना? तो ऐसी पोजीशन में my dear क्या करना है, हाँ अच्छा स्टोरी हर्ष मिश्रा, हर्ष मिश्रा याद दिला रहे हैं सर्कल वाली स्टोरी। तो ऐसी पोजीशन में यहां पर ये हेयर में एस लगेगा क्योंकि ये काउंटेबल पोजीशन को शो करता है, ये काउंटेबल पोजीशन को शो करता है my dear, जरा देख लो, काउंटेबल कंडीशन है क्योंकि कटोरे में दो बाल हैं। मान लो दाल का कटोरा है, मिल्क का कटोरा है, कर्ड का कटोरा है, वे का कटोरा है, दो बाल उसमें हैं और वो दोनों बाल काउंटेबल माने जाएंगे, इसलिए यहां हेयर में एस लगाना पड़ेगा। दो है ना तो एस लगाना पड़ेगा। चलिए my dear, एक 30 सेकंड की स्टोरी है, हेयर वाली स्टोरी मैं बता रहा हूं, बट एक प्रॉमिस है, story should be taught to you in English to English. I will speak the story, I will tell the story in English to English. So give your complete concentration to my words, whatever I am speaking. I will try to speak very easy sentences so that you may understand clearly. Okay? Okay, understood. Where I feel the difficulty, I will also speak in Hindi. Okay. चले बहुत ध्यान से सुनिए। There was a man. He was a middle-aged man. What is middle-aged man? The person whose age is approximately 50 to 60. वो middle-aged man माना जाता है। Middle-aged man था। He had two wives. The first wife was old and second was young. The age of the first wife was approximately 50 to 60, just like him. But the age of the second wife was approximately 20 to 30. Sorry, 25 to 30. She was just half of the age of the man. There was a problem, not a problem, goodness. Both the wives loved the man very much. Both the wives loved the man very much. Okay. But there was a problem. Both of them wanted to see the man just like her own self. There was the problem. दोनों पत्नियां उस बंदे को अपने जैसे देखना चाहती थी। The old wanted to see him an old person, but the young wife wanted to see him a young person. Okay, the hair of the old wife was grey, means grey means the mixture of white and black.
But the hair of the young wife means second wife was total, totally black. Listen carefully, both of them wanted to see the man and the man had also grey hair. उस आदमी के भी बाल ग्रे थे, the mixture of white and black. Okay, understood? Both of them wanted to see him just like her own self. When the man met his young wife at night, she used to comb his hair and select the white ones and picked out one by one. She did not like to see the white hair on his head. She liked only black hair on his head, just like her. So it was her regular routine that she used to pick out one by one the old, not the white hair. Okay. When the man used to meet his old wife, means first wife, in the morning, when he used to meet her in the morning, the sec-, first wife means old wife also used to comb his hair and select the black ones and picked out one by one, because she did not like the black hair on his head. This activity was regular by both the wives, and after some days the man found that he had no hair on his head. He had become a bald man. गंजा बन गया यार, गंजा, गंजा बन गया। क्यों बन गया गंजा? क्योंकि जो पहली पत्नी थी बूढ़ी वाली, वो उसके काले बालों को उखाड़ लेती थी, और जो यंग वाइफ उसकी थी उसके व्हाइट बाल को, हेयर को पिक आउट कर लेती थी, और सर में दो ही तरह के बाल थे, ब्लैक एंड व्हाइट, और वो पूरी तरह से गायब हो गया। He had become a bald person, वो गंजा बन गया यार, गंजा। इसको इंग्लिश में कहते हैं, इसे सीख क्या मिली? The double minded man is unstable in all his ways. यानी धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का। ये कंडीशन इसमें दर्शाई जा रही है, ये सिस्टम इसमें फॉलो किया जा रहा है। ओके, चलिए चलिए, आप लोगों को ये स्टोरी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो, ये आई थी एसएससी में, कॉम्प्रिहेंशन के लिए आई थी, पैराग्राफ आया था, उसमें सिलेक्टेड क्वेश्चन थे, क्वेश्चन का आंसर उसी पैराग्राफ से देना था।
स्टोरी आप सबको अच्छी लगी क्योंकि आपका जो कार्टूनिस्ट जो पिक्चर है वो मैं देख रहा हूं कि आप सब लोगों को स्टोरी समझ में आई होगी। समझ में अगर आ गई है स्टोरी ना तभी अच्छी या बुरी लगती है, वरना इंसान चुपचाप बैठा रहता है। अगर उसको समझ में स्टोरी नहीं आती है किसी भी इंसान को तो चुपचाप साइलेंट रहता है। इसीलिए कभी कोई स्टोरी बताए तो फट से तुरंत सब लोग हंसे तो उसमें हंस देना चाहिए। आप देखिए तीन चार लोग हंस रहे हैं, तुरंत पिकअप बनाइए, शुरू कर दीजिए हंसना। बाद में किसी से पूछ लीजिए किनारे में, भाई क्या मैटर था, हंसने का क्या मैटर था, पूछ लीजिए। लेकिन उस समय चूकिए नहीं, तुरंत डिजाइन बनाइए शुरू। नहीं इसमें गड़बड़ी हो गई ना तो लोग कहेंगे अरे यार बुद्धू है वो, ये बुद्धू है, समझ रहे हैं ना, आपको बुद्धू मानेंगे। चलिए ओके दैट्स ऑल। चलिए यहां से मैं अब स्टार्ट करता हूं माय डियर, स्टार्ट करता हूं। जरा देखिएगा यहां पर हेयर में एस लगेगा क्योंकि कंडीशन ऐसी है। अगला रूल मैं दिखा रहा हूं, just pay your attention to my words, okay. <clears throat> देखो माय डियर, सिस्टम ये हमारा है, सिस्टम हमारा ये है माय डियर कि जैसे कुछ नाउन, कुछ नाउन प्लूरल फॉर्म में ही होते हैं, हमेशा वो प्लूरल फॉर्म में कुछ नाउन है जो प्लूरल फॉर्म में हमेशा माय डियर होते हैं। कौन कौन से हैं, किस वजह से हैं, उसको सुनिए। जो प्लूरल नाउन होते हैं उनमें से जैसे सीजर्स, सीजर्स, फिर यहां टंग्स, स्पेंसर्स, ठीक है ना, स्पेंसर्स हो गया। देन आफ्टर यहां पे होता है alms, thanks, socks, shoes, trousers, shorts. My dear, ये हमारे कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो हमेशा प्लूरल नंबर में होते हैं, हमेशा प्लूरल नंबर में होते हैं। अजय कुमार शाह को अब मजा आया है, अभी तक मजा नहीं आया था, अब मजा आया है।
चलिए ओके। श्रुति सेठ कहती भाई I am also extremely happy but not just like to other students who are beyond the proper limit. चलिए सबका बड़ा गजब गजब का स्टेटमेंट आ रहा है। चलिए छोड़िए, मजा हो जा, छोड़िए, मैदान में आइए फटाफट। यहां पर देखिए सारे चीजों में क्या आज खत्म कर देना इसको, कल से नया टॉपिक शुरू करूंगा, आज इसको खत्म करना है। कल से नया टॉपिक क्या, कल आपको लिटरेचर पढ़ाऊंगा, अभी मैं बताऊंगा लिटरेचर में क्या पढ़ाऊंगा। आज ही पढ़ाना था बट आज एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई थी, इस वजह से हम ग्रामर को ये एंडिंग में भी था इसको खत्म कर दिए, अब थोड़ा सा अपसेट हो गए थे। सीजर्स देखिए, सीजर्स के दो पार्ट्स होते हैं my dear, scissors के दो पार्ट्स होते हैं। लाइक्स को बढ़ाते रहिए, मुझसे कहलवाइए नहीं, 200 के ऊपर मुझे चाहिए रोज। यहां मैं देख रहा हूं कि यहां सीजर्स माने होती क्या है, सीजर्स माने कैंची होती, कैंची, ये होती कैंची। टंग्स माने क्या होता है my dear, tongues माने चिमटा होता है, चिमटा। स्पेंसर्स माने क्या होती है, स्पेंसर्स माने चिमटी होती है। आल्म्स माने क्या होता है my dear, alms माने भिक्षा होता है, इसका धन्यवाद होता है, समझे ना। सॉक्स माने मोजे होते हैं my dear, मोजे। शूज माने तो आप जानते हैं, ट्राउजर्स पायजामा होता है। शॉर्ट्स, शॉर्ट्स माने कच्छा, कच्छा। ये, ये हमारे वर्ड्स हैं, कहीं भी किसी भी कंडीशन में रहेंगे, but always be used in the form of plural. My dear, ये हमेशा प्लूरल फॉर्म में यूज होंगे, हमेशा प्लूरल फॉर्म में यूज होंगे। इस पोजीशन को मेंटेन करिए, इस पोजीशन को मेंटेन करिए। चलें, क्यों इनका कटिंग वाला पार्ट जो कैंची जैसे मान लो क्लचर को छोड़ दो तो काटने वाला पार्ट जो होता है कोई भी है उसको आप उल्टा सीधा रख के किसी को दिखा दो, नहीं बता पाएगा राइट वाला कौन है लेफ्ट वाला कौन है, समझ नहीं पाएगा। टंग्स माने चिमटा, चिमटा होता है, चिमटा जानते हैं ना, बेकिंग ब्रेड जो बेकिंग के काम आता है खाना बनाते समय पकाने के लिए। चलो वह रोटी बना रही है, ट्रांसलेशन बताओ, वह रोटी बना रही है या वह रोटी सेक रही है? रोटी सेकने में खासी मशक्कत करनी पड़ती है ना। चलें बताएं, सचिन पटेल मेरे प्रश्न का जवाब दो। सचिन पटेल बड़े रसिया आदमी हो क्या यार तुम भाई, कैसे कैसे सब करते रहते हो। चलो इधर मेरे प्रश्नों का आंसर दो पहले, नहीं एक फैट यहीं से मारेंगे।
जल्दी बोले फटाफट फटाफट। वह रोटी सेक रही है। शाबाश, देखो श्रुति सेठ ने फट से आंसर दे डाला, श्रुति सेठ ने फट से आंसर दे डाला और इन्होंने लिखा, नहीं नहीं शेफाली गलत है आपका, वह रोटी सेक रही है my dear, ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में है और सेकना की अंग्रेजी बेक होती है। रोटी बनाना या सेकना कुछ भी आ जाए आपको बी ए के ई लगाना पड़ेगा, बेक बेक्ड बेक्ड या बेकिंग बेक्स ऐसे लगाना पड़ेगा। तो और रोटी के लिए ब्रेड ना लिखना, चपाती लिखना, चपाती, क्योंकि सेकी जा रही है, समझे ना। तो she is baking chapati, she is baking chapati. Chapati के पहले डिफिनिट आर्टिकल वगैरह कुछ ना लगाना, वरना ये गलत इसलिए माना जाएगा क्योंकि फिर आगे बताना पड़ेगा कि बैरले की चपाती है या ओट्स की चपाती है या व्हीट्स की चपाती है या ग्राम की चपाती है, यानी चने की रोटी, बाजरे की रोटी, जौ की रोटी, मक्के की रोटी, किस तरह की रोटी है ये आपको बताना पड़ेगा। दा अगर लगा दिए तो, और दा नहीं लगाए तो कोई भी चपाती से की जा रही हो, केवल चपाती लिखकर काम चल जाता है। ये अंग्रेजी की कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स है my dear, अंग्रेजी की कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स हैं, टेक्निकल, समझे ना, टेक्निकल प्रॉब्लम्स हैं। जरा यहां देखिएगा आप इधर, टंग्स माने चिमटा, जहां से पकड़ने वाला चिमटा, मान लो ये चिमटा है, चिमटा ये यहां पकड़ने वाला है, यहां अगर तोड़ दिया जाए और उठा के एक के ऊपर एक ऐसे रख दिया जाए तो आपकी मम्मी भी नहीं बता पाएंगी कि राइट वाला कौन था, लेफ्ट वाला कौन था। भाई मम्मी चूंकि ज्यादा यूज करती ना चिमटे को घर पे, तो वही यूज करती है, तो वो भी नहीं जान पाएंगी बेचारी की राइट लेफ्ट कौन है। वैसे चाहो तो प्रैक्टिकल करके दिखाना, आज चिमटे को तोड़ लेना, तोड़ के मम्मी को दिखाना, तो मम्मी उठाएंगी उसको और तुम्हें प्लूरल बना डालेंगी, सिंगुलर से प्लूरल फट से आ जाओगे। बहरहाल तोड़ना नहीं है, राइट, ये तो अंडरस्टैंडिंग अपनी है। स्पेंसर्स माने चिमटी होती है, चिमटी जो गोल्ड स्मिथ के पास होती है, सुनार के पास होती है। गोल्ड स्मिथ लोग एक जैसी रहती है, एकदम बराबर उठाते हैं उसको, बराबर से वो ग्रिप में रखती है। आल्म्स माने भिक्षा, ये प्लूरल नंबर का वर्ड है, और thanks भी प्लूरल नंबर का वर्ड है my dear. आप में से कौन मुझे बताएगा thanks सही है या thank you सही है? Thank सही है या <laughs> श्रुति सेठ कह रहे मम्मी मारेगी। <laughs> चलिए अब चिमटा तोड़ोगी यार तो मम्मी तो मारेगी है ही, जब चिमटा तोड़ोगी तो मम्मी क्यों नहीं मारेगी? चलें आप लोग बताएं फटाफट, thanks सही है, thanks सही है या thank you सही है? मेरे प्रश्न का जवाब जल्दी से मिलना चाहिए। Just I am willing to have the response of my question, whatever I have spoken. जल्दी बोलो जल्दी। शिवानी यदुवंशी, Yes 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 yes, बहुत अच्छा रिस्पांस आ रहा है। Shivani, Divyanshu, many other students ऐसे हैं। Yes, very good, very good, nice and well done यार, वेल डन, बिल्कुल सही आंसर आप दे रहे हैं। ये प्लूरल नंबर में और सिंगुलर नंबर में अलग-अलग दोनों सही है। Both words are correct, both the words are correct my dear. ये दोनों सेंटेंसेस सही हैं, दोनों, बस डिफरेंस क्या है? मीनिंग में डिफरेंस है। मीनिंग में क्या डिफरेंस है? ये डिफरेंस है कि thanks ढेर सारे लोगों को बोला जाता है और thank you किसी एक को बोला जाता है। कैसे? Listen to me, listen to me. App batch पर मैं स्पोकन का भी एक वीडियो मैं डालने वाला हूं, अगर किसी की इच्छा हो तो आके देख सकता है। दो तीन दिन के अंदर से वीडियो डालना शुरू कर देंगे स्पीकिंग पावर, ताकि आगे इंटरमीडिएट के बाद किसी स्टूडेंट को प्रॉब्लम ना हो। जस्ट ज्यादा से ज्यादा दो तीन दिन के अंदर वीडियोस उसमें, क्लास में तो नहीं पढ़ाएँगे क्योंकि कोर्स इतना लंबा है, तो क्ला, क्लास में ऐसी लाइव क्लास में वो कोर्स चलेगा। वीडियो अपलोड करेंगे, ऐप बैच में डालेंगे, ऐप बैच में इसमें देखेंगे क्या कंडीशन आती है। तो आप लोग मोस्ट वेलकम हैं, जो जुड़ना चाहें वो जुड़ सकते हैं टीओसी लर्निंग प्लेटफॉर्म के माध्यम से। उसमें पूरा का पूरा लिटरेचर, ग्रामर और वो भी यानी स्पीकिंग भी मैं उसमें डालूँगा, तो आपका मोस्ट वेलकम है। एक बार देख लेंगे, नॉमिनल ना के बराबर फीस है उसमें, कोई फीस का इशू बहुत बड़ा उसमें नहीं है, छोटी सी मामूली सी फीस है। तो my dear, मैं suppose that you are going somewhere and unfortunately you fell on the ground and a person came to you and helped you, then you should say thank you uncle, thank you भैया, thank you ma'am, thank you sir, whatever. आप thank you बोलेंगे। एक बंदा जो आकर के आपकी मदद किया, एक बंदा। But suppose that more than one person comes to come to you and help you, एक से अधिक बंदे आते हैं और आपकी मदद करते हैं, मान लो पाँच लोग खड़े हैं, तो फिर कैसे करेंगे? What will be your attitude? You should describe thank you, thank you, thank you. ऐसे ऐसे तो नहीं बोलना है ना, एक बार में बोलना है thanks everybody, thanks everybody. आप सुनिए, एवरीबडी और कुछ लोग एवरीवन भी बोल देते हैं। एवरीवन और एवरीबडी में अंतर जानते हैं ना क्या है? Those who are attached to you, you should apply everybody for that. And suppose somebody is not connected to you, you should use everyone for that.
मान लीजिए मेले में 10-20 लोग मिल गए तो वो आपसे अपरिचित है, आपसे कनेक्टेड नहीं है किसी ना किसी माध्यम से, तो एवरीवन उनके लिए यूज करेंगे। Everyone in the fair was extremely happy. मेले में आए हुए सारे लोग बहुत खुश थे। अब आप नहीं जानते कोई कहां से आया, कोई कहां से आया, कोई कहां से आया। बट सपोज that आपकी मदद अगर चार पांच लोगों ने किया, बाइक से उठाया, हेल्प किया, तो निश्चित रूप से वहां तो वो किसी ना किसी रूप में आपसे कनेक्टेड हो गए यार ना, इसलिए उनके लिए आप क्या यूज करेंगे my dear, उनके लिए एवरीबडी का यूज करेंगे। मैं ये इसी प्रकार की कुछ चीजें मैं कनेक्ट करके आपको दिखाऊंगा और उसकी प्रैक्टिस कराऊंगा उस बैच पर, तो आप उसको मेंटेन करेंगे, लाइफ स्टाइल में यूज करेंगे। Then your speaking will automatically be strong and you will be fluent personality in favour of speaking. Okay, that's all my dear. यहां पर आ जाओ, मैं एग्जांपल लिखता हूं, बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन लिख रहा हूं जो बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है। मैं वो एक दिन मैं देख रहा था बिहार बोर्ड में ग्रामर का पोर्शन देख रहा था, वो भी इसमें पूछा, यही क्वेश्चन इसी से रिलेटेड था। जरा देखिए एग्जाम्पल, एग्जाम्पल ये है, the scissors was not sharp. एक क्वेश्चन और मैं लिखता हूं, his trousers has been, ये my dear ये दो क्वेश्चन मैंने लिख दिया, पहचानो और इसकी गलती को पॉइंट आउट करो। After recognising the particular portion you should do your best. जल्दी बोलो, फटाफट बोलिए, फटाफट बोलिए, फटाफट। यहां पर आप रिकॉग्नाइज करो यार, कितनी एनर्जी से मैं आपको ये दे रहा हूं, बहुत फॉर्म में दे रहा हूं। So just the scissors was not sharp लिखा है। शार्प माने होता है तेज, कहते ना आपका चाकू तेज नहीं है, तेज का मतलब उछल उछल के जंप करके भागेगा नहीं, यानी जो काम करता है कटिंग वाला, पीलिंग वाला, पीलिंग, पीलिंग माने छिलाई करना, पीलिंग जैसे वह आलू छील रही है, वह आलू छील रही है, she is peeling the potato.
राइट ना? ध्यान देना इस बात को। यहां पर आ जाओ तो इसका अपोजिट होता है ब्लंट। शार्प माने तेज और ब्लंट माने गोठिला, अर्थात जो तेज ना हो, जिसमें धार ना हो। तो यहां पर सीजर्स के साथ यहां वास को हटा करके क्या लगाओगे my dear? यहां वास को हटा करके वर का प्रयोग करेंगे, क्योंकि ये प्लूरल तो ये भी प्लूरल। सेकंड वाले का आंसर चाहिए मुझे, जल्दी से बोलो। सेकंड वाले का answer, I am waiting for your answer. जल्दी जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी। पौने दो सौ लाइक हो गई, जल्दी से 200 पार करिए लाइक, लाइक्स को भी बढ़ाइए जल्दी से। यहां पर देखिए, his trousers has been stitched, stitched माने सिलाई की गई है, उसके पायजामे की सिलाई की गई है। जल्दी से बोलो, his trousers has been stitched, उसके ट्राउजर की सिलाई की गई है। यहां वेरी गुड, शाबाश, अरे बहुत अच्छा। संजय, शिवम, आदित्य है, विशाल है, रिया है, कीर्ति है। Many students are giving the right answer. अरे very nice, very good my dear student, शाबाश। प्लूरल है यार, ट्राउजर्स वो वाला पैजामा जो सेठ जी लोग पहनते हैं, ट्राउजर्स उस पैजामे को बोलते हैं जो सेठ जी लोग पहना करते हैं ना, ऐसे लंबे लंबे होते हैं, मोटे मोटे, ऐसे पैजामे की बात करता है ना, इतने बड़े बड़े होते हैं कि एक दो लोग छिप जाए नीचे से आकर के, उसकी बात कर रहा है। यानी फ्रंट और leg, rear, you will not be able to recognise what is front, what is rear. R E A R, rear means पिछला, पीछे का, और फ्रंट मींस आगे का। That will be no difference, आपको डिफरेंस क्लियर नहीं हो पाएगा my dear. यहां पर आ जाइए, हैव को हटा करके सीधे सीधे हैज को हटा करके हैव लगा दीजिए, प्लूरल बन जाएगा, राइट। अब तीन रूल मात्र बचे, तीन रूल और तीनों भीषण हैं, जबरदस्त है my dear. ये रूल आपको पूरे जीवन परेशान करेंगे, पूरा लाइफ। ये मेरा चैलेंज है, मेरा दावा है। ऐसे रूल्स हैं, बीच बीच में मैं बताता नहीं था कि सब्जेक्ट माने विषय होता है तो सब्जेक्ट्स माने प्रजा होती, राजा की प्रजा। न्यू माने नया तो न्यूज माने खबर, वाटर माने पानी, वाटर्स माने समुद्र। इस प्रकार के रूल्स हैं जो बहुत खतरनाक हैं और बहुरूपिया है, डिस्गाइजिंग रूल्स, डिस्गाइजिंग रूल्स है my dear, disguising. इस प्रकार से आगे बढ़ता हूं। मैं आपको यह बता दूं, यहां पर बोला गया कुछ नाउन, कुछ नाउन्स हमेशा, कुछ नाउन्स हमेशा सिंगुलर फॉर्म में ही प्रयोग होते हैं।
कुछ ऐसे नाउन है माय डियर जो सिंगुलर फॉर्म में हमेशा प्रयोग होते हैं, उन्हें प्लूरल नहीं बना सकते। कौन कौन से हैं सुनो इधर, सब लोग सुनिए। वो जैसे मैंने बोला ब्रेड, मैंने बोला बटर, मैंने बोला वाटर, यहां पोएट्री, सीनरी, पोएट्री, सीनरी, ठीक है ना। फिर यहां नॉलेज, नॉलेज हो गया। नेक्स्ट है money, wisdom, education, chalk, dirt, dust, information, right, information, furniture. ये, ये इतने वर्ड्स आपके सामने, एक दो और है माय डियर, इनको अपने मस्तिष्क में बैठा लो भाई। बड़े डेंजरस रूल्स है माय डियर, बहुत डेंजरस। इन्हें प्लूरल आप नहीं बना सकते। प्लूरल इसलिए नहीं बना सकते, कोई बोलता है, मान लो कोई कहता है मेरे पास नॉलेज है, नॉलेज, बगल वाला कहता है मेरे पास तीन नॉलेज है, और कहता है मेरे पास दो नॉलेज है। अरे नॉलेज का मेजरमेंट कर ही नहीं सकते, वो प्लूरल बना ही नहीं सकते। आए हुए बोल्ड में क्वेश्चंस मैं दे रहा हूं, करके दिखाओ। बोल्ड में आए हुए क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पर ये रहे। मैंने क्या लिखा? The poetries of Shakespeare are very praisable. दूसरा माय डियर हुआ the, the sceneries of Kashmir are very attractive. My dear, ये दो सेंटेंसेस मैंने आपके सामने लिखे हैं, इन दोनों को सही करना है। Both of them are wrong, दोनों को सही करना है, जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी, डू योर बेस्ट। फट से इनको सही करके मुझे सही आंसर चाहिए, जल्दी से दिखाइए मुझे। मैंने यहां क्या बोला, मैं यहां पे लिखा हूं the poetries of Shakespeare are very praisable. Shakespeare की जो पोएट्रीज है वो बड़ी ही प्रशंसनीय है। जल्दी से जल्दी डू योर बेस्ट, फटाफट फटाफट। अभी भी रिया शुक्ला अभी आपका थोड़ा सा गलत है, रिया का अभी भी थोड़ा सा गलत है, आ, रिया थोड़ा सा गलत आंसर है। विश्वकर्मा क्रिएशन का भी एक थोड़ा सा गड़बड़ है। जल्दी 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 आंसर मैं मुझे चाहिए। हाँ, हैप्पी लाइफ क्रिएटर, आप जो पॉइंट आउट कर रहे हैं ना वो कभी खुशी कभी गम का आंसर है, यानी एक सही तो कुछ उसमें गलतियां हैं। आपका विश्वकर्मा क्रिएशन वेरी गुड, शाबाश। विश्वकर्मा क्रिएशन का यार बड़ा सॉलिड आंसर आया, बड़ा सॉलिड आंसर आया। जब सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो क्या वर्ब सिंगुलर नहीं करोगे क्या? इधर देखिए, द पोएट्रीज ऑफ शेक्सपियर्स में माय डियर आपको पोएट्रीज हटा करके और इसकी जगह पोएट्री का प्रयोग करो, करना होगा। द पोएट्री ऑफ शेक्सपियर, और फिर यहां जो आर है माय डियर इसको हटा करके यहां इज का प्रयोग करना पड़ेगा। The poetry of Shakespeare is very praisable ऐसे बनेगा। The poetry of Shakespeare is very praisable. The poetry of Shakespeare is very praisable, ऐसे आपका सेंटेंस बनेगा सही। दूसरा वाला जरा देखिए, इसको बताइए, इसको जरा बताएं, इसको सेकंड वाला फटाफट रिस्पांस दीजिए जल्दी से जल्दी। I am waiting for your answer, जल्दी बोले जल्दी। सेकंड वाले में क्या होगा? सेकंड वाले में शिवानी यदुवंशी है, विधि सिंह है, Shubham Kushwaha, Azad Ahmed, Anjali, very many other students are giving the response. जल्दी बोलिए, जल्दी भाई, जल्दी से आंसर दीजिए। सेकंड वाले में भी वही सिस्टम है। यस श्रुति सेठ बिल्कुल सही दे रही हो आंसर। सेकंड वाले में भी सही आंसर है। और सेकंड वाले में जो शेक्सपियर सीरीज है, सीनरीज, I S को हटा करके वाई लगा दो, और ये जो आर लिखा है my dear इसको हटा करके इज लगा दो, बस। The scenery of Kashmir is very attractive, ऐसे सेंटेंस बनेगा। The scenery of Kashmir is very attractive. चले अगला रूल की ओर हम आपको ले चलते हैं जल्दी से फटाफट, और ये बताते हैं कुछ प्लूरल नंबर के स्पेशल वर्ड्स मैं आपको लिखता हूं। Special words in the form of plural, ये special words in the form of plural. Plural words में किस प्रकार से वर्ड्स को यूज करते हैं जरा ध्यान से देखिएगा। एक तरफ मैंने लिखा सिंगुलर और दूसरी तरफ मैंने लिखा प्लूरल। अच्छा, क्वेश्चन थोड़ा सा उससे पहले आपसे पूछता हूं। द डेटा इज रॉन्ग, ठीक है ना? The bacteria has been, bacteria has been abolished. Okay my dear, चलो दो सेंटेंस में गलती कहां है जल्दी से बताएं मुझे फटाफट, जल्दी से बताएं इन दोनों में क्या कोई गलती है? क्या इन दोनों सेंटेंसेस में कोई मिस्टेक है? Is there any mistake in these following sentences? जल्दी से बताने का प्रयास करें my dear. Likes वो भी यार बढ़ा दो 200 के ऊपर जल्दी, बस थोड़ा बचा है, जल्दी से बढ़ाइए। मैंने बोला डेटा प्लूरल नंबर का वर्ड है my dear, plural number का, और अगर ये प्लूरल नंबर का वर्ड है तो इसके साथ लगने वाली वर्ब भी प्लूरल होनी चाहिए। The data are wrong होना चाहिए, the data is wrong नहीं हो सकता, गलत है। ओके, अगला वही कंडीशन है, बैक्टीरिया प्लूरल नंबर का वर्ड है, इसलिए हैज को हटा के my dear क्या करोगे, हैव करोगे, क्योंकि बैक्टीरिया का प्लूरल नंबर फॉर्म प्लूरल कैसे उसके साथ लगने वाली वर्ब भी प्लूरल होनी चाहिए, लगने वाली वर्ब भी प्लूरल होनी चाहिए। ओके, अंडरस्टूड एवरीबॉडी? सबने समझ लिया होगा my dear, और समझना भी चाहिए, समझना भी चाहिए। मैं आगे अब इधर देख रहा हूं, इधर देखो, यहां पर मैंने लिखा जैसे डेटम, इसका बनेगा डेटा, इसका मतलब होता आंकड़ा, ठीक है ना, इसका मतलब आंकड़े। दूसरा मैंने बोला यहां इरेटम, इरेटम माने छाप खाने की भूल, और इसका बनेगा इरेटा, प्लूरल हो गया, इरेटम का इरेटा। फिर बैक्टीरियम, जीवाणु, इसका बनेगा बैक्टीरिया, बैक्टीरियम का बैक्टीरिया। एल्यूमिनस, विद्यार्थी, इसका बनेगा एल्यूमिनी, एल्यूमिनस का एल्यूमिनी। फटाफट इसको मेंटेन रखिए, जल्दी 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 से एंडिंग फॉर्म में आता हूं मैं, जल्दी से इसको मेंटेन करिए। एल्यूमिनस का एल्यूमिनी प्लूरल बना। अच्छा कोई मुझे बताएगा मिस्टर का प्लूरल बताओ क्या होता है? मिस्टर का, मिस्टर का प्लूरल नंबर क्या होता है? मिस्टर का, मिस्टर का श्रीमान होता है हिंदी। कोई मैडम का प्लूरल नंबर बताना हो बताओ। मैडम माने श्रीमती होता है, तो मिस्टर और मैडम का प्लूरल कोई बताएगा? मिस्टर का प्लूरल क्या होता है, मैडम का प्लूरल क्या होता है? जल्दी से जल्दी बोलो। स्पीक आउट क्विकली यार, क्विकली, जल्दी जल्दी बोलो। नहीं आता तो मेरे से सुनो, जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी सुनने का प्रयास करें। मास्टर का होता है मेजर्स और मैडम का होता है मेसडेम्स। मैडम का प्लूरल होता है मेसडेम्स और मिस्टर का मेजर्स होता है, मेजर्स। हाँ ये धनंजय नहीं, दिव्यांशु शर्मा, इन्होंने लिख दिया है। बहुत अच्छा, नाइस, वेल डन, बहुत अच्छा।
चलिए चलिए, राजेश जैन न्यू स्टूडेंट हैं आप, बिल्कुल चैनल पर लिटरेचर बुक स्टार्ट, हाँ स्टार्ट करेंगे चैनल पर, उस पर आ जाइए ना, टीओसी लर्निंग ऐप पर आप तुरंत एडमिशन ले लीजिए पहले ऐप बैच पर, सारा चीज उसमें है, उसमें एक एक पाई मात्रा में पढ़ाया जाएगा। Rakesh Jain TOC learning app पर फट से एडमिशन लीजिए आप। पिछला वीडियो देखिए और जो कंटिन्यू है उसको क्लास को अटेंड करिए जल्दी से। चलें, हाँ ध्यान से सुनिएगा। हाँ क्यों नहीं रहेगी आर्ट्स में, इंग्लिश तो कॉमन है ना, इंग्लिश तो साल्ट है, नमक नमक, चाहे जो सब्जी बनेगी डालना पड़ेगा आपको यार, चाहे मैथमेटिक्स से रहोगे, चाहे बायोलॉजी से रहोगे, चाहे कॉमर्स से रहोगे, इंग्लिश से छूटना छूट नहीं पाओगे, ये आपको फॉलो करेगी। ये अब इसका मान लो वीआईपी मैं लिखता हूं, इसका प्लूरल क्या है, या ऐसे बना दो पहले इसको हटा दे, जैसे मैंने बोला बीए एमए, इसका प्लूरल क्या होगा, तो बीए का प्लूरल my dear होगा बीएज और एमए का प्लूरल होगा एमएज। बीए का बीएज और एमए का एमएज, ऐसी कंडीशन यहां बन रही है, बीए का बीएज और एमए का एमएज। ओके डन। और जैसे मैंने बोला वीआईपी, तो वीआईपी बोला तो इसका क्या बनेगा, इसका प्लूरल अगर बन रहा है तो वीआईपी स्मॉल लेटर से इसमें लगाएंगे वीआईपीज। इन दोनों शॉर्ट फॉर्म में जरा देखो अंतर क्या है, इन दोनों के शॉर्ट फॉर्म में my dear अंतर क्या है जरा देखिए। बीए एमए बीएज एमएज और वीआईपी ये प्लूरल बना। इस प्रकार से इसका सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म बनता है my dear, singular और प्लूरल ऐसे बनता है, ध्यान देना। वीआईपीज में रिया शुक्ला, आप में और मेरे में क्या अंतर है जरा देखो ध्यान से। मैंने एपोस्ट्रोफी चिन्ह ऊपर नहीं लगाया, आप लोग लगा दिए हैं, गलत है। जब डॉट रहेगा, सुन लो सारे लोग सुनो, जब शॉर्ट फॉर्म में डॉट रहेगा ना, जैसे ये डॉट लगा, ये डॉट, ये डॉट है ना, तो डॉट रहेगा तो एपोस्ट्रोफी, एपोस्ट्रोफी साइन और स्मॉल लेटर का एस दोनों लगेगा। एपोस्ट्रोफी साइन और स्मॉल लेटर का एस दोनों लगेगा, ध्यान देना दोनों। लेकिन यहां देखो जैसे इसमें शॉर्ट फॉर्म नहीं है my dear ना, वीआईपी में कहीं शॉर्ट फॉर्म है नहीं है ना, तो एपोस्ट्रोफी चिन्ह नहीं लगेगा, केवल स्मॉल लेटर का एस लगेगा बस, केवल और केवल स्मॉल लेटर का एस लगेगा और कोई दूसरा वर्ड यहां पे नहीं लगाना है। इस बात को ध्यान दीजिएगा। एग्जाम्पल में आपका यहां लिख लिया, हाँ, ए के वर्मा मुझसे पूछ रहे हैं पेड बैच कहां मिलेगा? टीओसी लर्निंग ऐप पर जाइए, टीओसी लर्निंग ऐप पर जाइए, वहां खोलिए, वहां ऑप्शन है इंग्लिश को क्लिक कर दीजिए, फीस जमा कर दीजिए, जो भी पांच छह सौ रुपया है उसको तुरंत आपका एडमिशन मिल जाएगा फट से। प्रखर बैच, ट्वेल्थ वाले प्रखर बैच, इलेवेंथ वाले लक्ष्य बैच, तुरंत उसको ले लीजिए, एडमिशन ले लीजिए फटाफट, वहां से सारी चीजें उसको पढ़िए। और यहां भी देखते रहिए, दोनों जगह देखिए, यहां भी देखिए वहां भी देखिए, एकदम इंग्लिश रट जाएगी, जबान पे आ जाएगी, जबान पे आ जाएगी। ये मेरा चैलेंज है, एकदम जबान पे आ जाएगी, किसी भी टाइम बस ओपन करना रहेगा बस। चलिए my dear, यहां तक तो ये क्लियर हो गया। अब आगे का एक रूल है, इसको क्लियर कर लीजिए। देखिए इसी के आधार पे यहां बनाया हूं मैं। डेटा का डेटा देखो, डेटम सिंगुलर होता है, डेटम, डेटम सिंगुलर है, डेटा प्लूरल है। इरेटम माने छाप खाने की भूल, जहां प्रिंटिंग प्रेस होता है ना, मिस्टेक हो जाती है। इरेटम का इरेटा, ये भी प्लूरल बना, इरेटा ये सिंगुलर है। बैक्टीरियम का बैक्टीरिया, बैक्टीरियम सिंगुलर है, बैक्टीरिया प्लूरल है। समझ में सबको आ रहा है कि नहीं? फटाफट यस लिख के दिखाइए मुझे। अगर आ रहा है तो यस लिखिए, जल्दी से जल्दी यस सर लिखिए, जल्दी से स्पीड में। और नहीं समझ में जिनको आ रहा है वो नहीं लिखेंगे। एल्यूमिन, एल्यूमिनस लिखा, एल्यूमिनी, एल्यूमिनस का एल्यूमिनी होता है, एल्यूमिनस माने विद्यार्थी, विद्यार्थी होते हैं, विद्यार्थी होता है। और एल्यूमिनी इसका प्लूरल नंबर का वर्ड है my dear, alumni plural number का वर्ड है, ध्यान देना, ये प्लूरल नंबर का वर्ड है। इन चीजों को ध्यान दीजिए। हाँ, शॉर्ट फॉर्म यहां से देखिएगा, अगर बिंदी है तो एपोस्ट्रोफी चिन्ह के साथ एस लगेगा, एपोस्ट्रोफी चिन्ह के साथ एस लगेगा। शॉर्ट फॉर्म तो है लेकिन डॉट नहीं है my dear इसमें। इसमें जैसे एमपी, एमएलए, एसडीएम, इसमें डॉट नहीं होता है। तो जब डॉट नहीं हो तो एपोस्ट्रोफी चिन्ह नहीं लगेगा। BA, BEd, BSc, MA, MSc, MCom, सब में डॉट मिलेगा आपको। तो याद रखो जो डॉट वाले हो, डॉट वाले, डॉट वालों में आपको एस एपोस्ट्रोफी चिन्ह भी लगाना है और बिना डॉट के जो हो उसमें एपोस्ट्रोफी चिन्ह नहीं लगाना है। बस इतना समझना है my dear. और एग्जाम्पल्स मैं आपके सामने लिखा ही हूं, एक दो और देख लो। जैसे अगर मैं बोल दूं, जैसे ए है, ए का प्लूरल क्या होता है? एज, एपोस्ट्रोफी चिन्ह लगा दो बस। ए का प्लूरल क्या होता है my dear? As. जैसे मान लो मैं बोला पी, पी का प्लूरल क्या होता है? पीज। ये इस तरह से होता है। जैसे एप्पल मैंने लिखा और मैं इंग्लिश में बोलना चाहता हूं किसी बच्चे को या अंग्रेज को मैं बताना चाहता हूं कि एप्पल में दो पी हैं, एप्पल में दो पी हैं, तो there are two peas, two peas in apple, two peas in apple, ऐसे बनेगा।
दो पी है तो टू पीज इन एप्पल। जैसे मान लिया मैंने लिखा थ्री लिखा, मैंने लिखा फोर लिखा, तो थ्री का प्लूरल थ्रीज, फोर का प्लूरल फोर्स, ऐसे बनता रहेगा, ये ऐसे बनता रहेगा, इनका प्लूरल बनता रहेगा। अंतिम रूल माय डियर, अब कल मैं समझा दूंगा, कल सारे बच्चे सुन लें, नोबडी विल बी एब्सेंट। नया टॉपिक कल रहेगा, new topic will be taught to you, और वो लिटरेचर का टॉपिक रहेगा, because tomorrow is Sunday, sorry sorry Saturday, Saturday को पूरा का पूरा लिटरेचर का पार्ट पढ़ाया जाएगा। आज भी था लेकिन किसी वजह से नहीं हो पाया। Okay, that's all and good night everybody. सभी लोगों को गुड इवनिंग, शुभ रात्रि, शुभ रात्रि।